हेलो एवरीवन, आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ भरवा करेला की रेसिपी। तो चलिए देख लेते हैं इसे कैसे बनाना है। अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो आपके करेले बहुत ही टेस्टी बनेंगे और कड़वे भी नहीं लगेंगे। तो हमने यहाँ पे लिया है 400 ग्राम करेला, जिसको अच्छे से धो के अब इसे छील लेंगे। तो इसे अब छीलने की हेल्प से छील लेंगे करेलों को। सारे करेलों को हम इसी तरह से छील लेंगे और इसके छिलकों को हमें फेंकना नहीं है, हम इसको स्टफिंग में डालेंगे। अब हम यहाँ पे आधा चम्मच नमक डाल देंगे करेलों के ऊपर और नमक डाल के हमें अच्छे से करेलों के ऊपर नमक को अच्छे से लगाना है ताकि जो भी कड़वाहट हो करेले की वो निकल जाए। इसे पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। अब हम इसमें पानी डाल देंगे ताकि जो भी नमक हो एक्स्ट्रा और कड़वाहट जो है वो पानी के साथ निकल जाए। तो अब हम इसको पानी से निकाल लेंगे करेलों को इस तरह से। आप चाहें तो अभी इसको पोंछ सकते हैं, पर मैं इसे इसके बीज निकाल के पोंछूंगी। तो अब यहाँ पे इसके बीज निकाल लेंगे। इसके लिए हमें बीज से कट लगाना होता है भरवा करेला बनाने के लिए। तो इस तरह से आप इसके बीज निकाल दें। तो अब हम सारे करेलों के बीज निकाल लेंगे, अच्छे से निकालेंगे बीज को। तो हमने यहाँ पे सारे करेलों के बीज निकाल लिए हैं और इसको पोंछ लेंगे कपड़े से ताकि ये गीला ना रहे। अब गैस पे हमने पैन रख लिया है। अब खड़े मसाले ले लेंगे हम। तो यहाँ पे हमने लिया है दो बड़े चम्मच खड़ा धनिया, एक बड़े चम्मच जीरा, एक चम्मच सौंफ, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च। दो से तीन मिनट मसालों को भूनेंगे।
तो अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा मंगरेल। मिक्स करेंगे और चलाते हुए भूनेंगे। गैस को हमने लो कर दिया है। अब थोड़ा सा मेथी दाना डाल देंगे और थोड़ी देर भूनेंगे। गैस को हमने बंद कर लिया है, मसालों को ठंडा कर लेंगे। अब यहाँ पे ग्राइंडर जार में खड़े मसालों को डाल देंगे। एक चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, एक चम्मच आमचूर पाउडर डालेंगे। अब इसे पीस लेंगे इस तरह से। अब मैं इसे एक बाउल में खाली कर दे रही हूँ। अब उसी जार में हम आठ से दस छीला हुआ लहसुन, चार कटी हुई हरी मिर्च, थोड़ा सा पानी डाल के पीस लेंगे। तो अब हमने यहाँ पे पैन गरम कर लिया है गैस पे। तीन से चार चम्मच सरसों का तेल डालेंगे, थोड़ा सा हींग डालेंगे, एक बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। प्याज को हमें थोड़ी देर चलाते हुए भूनना है। अब हम करेले के निकाले हुए बीजों को डाल देंगे प्याज के साथ भूनने के लिए। अब करेले के छिलकों को भी डाल देंगे, चलाते हुए थोड़ी देर भूनेंगे। अब हम यहाँ पे आधा चम्मच नमक डाल दे रहे हैं और पीसा हुआ लहसुन मिर्ची डाल देंगे। थोड़ी देर इसको भूनेंगे। अब खड़ा मसाला जिसको हमने पीस लिया था वो मसाले डाल देंगे और ऐसे चलाते हुए भुनना है हमें। अब पानी डाल देंगे ताकि मसाला जले नहीं और पानी डाल के हमें अच्छे से इसे चलाते हुए पाँच से छः मिनट भूनना है मसालों को, जब तक कि इसका पानी सूख ना जाए। अब हमने नमक डाल लिया है यहाँ पे आधा चम्मच। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें, आप टेस्ट भी कर सकते हैं नमक मिर्ची।
तो हमने मसालों को अब ठंडा कर लिया है। मसाला अच्छे से भून गया था। तो इस तरह से करेलों में भर लेंगे स्टफिंग को। सो फ्रेंड, इस तरह से आप करेले का भरवा बना के देखिएगा, बहुत ही टेस्टी बनता है। तो हमने यहाँ पे सारे करेलों को भर लिया है। अब उसी पैन में हमने कुकिंग ऑयल डाल लिया है, दो से तीन चम्मच, और करेलों को डाल देंगे फ्राई होने के लिए। इसे चला देंगे। करेलों को हमें लो फ्लेम पे ढक के पकाना है। बीच-बीच में इसे चला के चेक करते रहेंगे। इसे अलट पलट के हमें बराबर एकदम अच्छे से पका लेना है। तो इस तरह से चेक करते रहेंगे। जिस साइड से करेला में कलर आ गया हो तो दूसरे साइड से पलट देंगे। ऐसी करते हुए हमें करेलों को पका लेना है। इसे फिर ढक देंगे। तो बस थोड़ी देर में करेला अच्छे से बन के तैयार हो जाता है। सबसे अच्छी बात है कि ये जल्दी ख़राब भी नहीं होता है और इसे आप सफ़र में भी ले जा सकते हैं और बनाने में भी आसान है। सो फ्रेंड, अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। Thanks for watching.